नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। आप में से बहुत सारे लोग क्रिकेट के शौकीन होंगे जो क्रिकेट देखना पसंद करते हैं और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिनका बेटा या जिनका बेटी या खुद हमारे जो फॉलोअर हैं वो क्रिकेट खेलते होंगे, लेकिन उनको एक अच्छी अपॉर्चुनिटी कभी ऐसा कुछ मिलता नहीं होगा कि उन्हें लगे कि हम देश के लिए मैच भी खेल सकते हैं। लेकिन अब आपका ये सपना Karnal में पूरा होने जा रहा है। अगर आपकी उम्र 16 से लेके 26 साल तक है और अगर आप अच्छी बॉलिंग करते हैं, यानी कि गेंदबाजी आपकी क्रिकेट के अंदर अच्छी है, तो आपको एक बड़ा चांस मिलने जा रहा है, एक बड़ा मौका मिलने जा रहा है। और ये मौका कौन देने जा रहा है? सुमित नरवाल, जो कि खुद एक जाने माने क्रिकेट प्लेयर हैं, जिन्होंने रणजी ट्रॉफी के छप्पन मैच खेले हैं, इंडिया ए के लिए कई ओडीआई टी ट्वेंटी खेले हैं, आईपीएल मैच खेले हैं, यानी हर तरह के फॉर्मेट को सुमित नरवाल खेल चुके हैं। Karnal से इनका प्यार और लगाव किसी से छुपा हुआ नहीं है। और अब इन्होंने शुरुआत की है कि अब ये Karnal से एक अच्छे बॉलर को लेकर जाना चाहते हैं उस मुकाम पर जिस मुकाम पर वो पहुंचना चाहता है। और सबसे अच्छी बात यह है कि उस खिलाड़ी को किसी तरह का कोई पैसा नहीं देना है, किसी तरह की कोई डोनेशन नहीं देनी है। आपके अंदर एक ही काबिलियत होनी चाहिए कि आपको अच्छी बॉलिंग आती हो। तो सुमित नरवाल जी से बात करते हैं, पूछते हैं कि आखिर क्या प्लान ये लेकर आए हैं, कौन-कौन बच्चे इनको ज्वाइन कर सकते हैं, किन को मौका दिया जा रहा है, कब आप अपना टेस्ट दे सकते हैं, कैसे आपकी बॉलिंग की स्पीड को मापा जाएगा और किन लोगों को ये अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है और कहां आप ये मैच आगे चलकर खेल पाएंगे। सुमित जी, सबसे पहले IBN24 पर आपका स्वागत है। क्या कुछ बताना चाहेंगे, अब आप एक अच्छे बॉलर की तलाश कर रहे हैं, क्या कुछ पूरा यानी कि आपकी एक्टिविटी रहने वाली है, कहां पर आप ये बच्चों का जो टेस्ट है वो लेंगे और किन बच्चों को मौका कहां पर मिलेगा?
Thank you so much Aakarshan भाई। सबसे पहले तो आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हमेशा कोई भी इस तरीके की कोई भी चीज़ हम लोग अगर जो कुछ हमारे दिमाग में आता है तो आपका जिस तरीके से सपोर्ट हम लोगों को रहता है उसके लिए हम आपके हमेशा आभारी हैं।
जी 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 थोड़ा तेज जी,
और ये एक फास्ट बॉलिंग से रिलेटेड हम लोग कंपटीशन ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं 10 सितंबर को, जो कि नौ सेक्टर के हुड्डा क्रिकेट ग्राउंड में होगा।
जो डीएवी स्कूल के पास है।
सुबह जी टंकी वाला ग्राउंड उसे बोला जाता है, जहाँ पर आजकल आप लोग सुबह संडे को मैच खेलते हो, उसी ग्राउंड में रहेगा।
जी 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 जी
और सुबह दस बजे ये कंपटीशन शुरू होगा, बट इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो आठ बजे से शुरू हो जाएगी उसी दिन, सेम डे।
उसी दिन। जी जी
इसके अलावा जो भी इसके फॉर्म्स हैं वो Karnal की हर स्पोर्ट्स शॉप पे अभी अवेलेबल है, हर क्रिकेट एकेडमी में, कोचिंग सेंटर में इस टाइम अवेलेबल है।
हम्म
अगर किसी को पहले वो फॉर्म फिल करना तो वो वहाँ से ले सकता है।
जी
इसमें Karnal का कोई भी बच्चा जिसकी एज 16 से लेके 26 साल तक है वो इसमें भाग ले सकता है। इसके लिए कोई शुल्क नहीं है, सिर्फ उस वो फास्ट बॉलर होना चाहिए। हमने स्पीड गन हमारे पास है जिससे हम उनकी स्पीड मापेंगे और हर बॉलर को तीन बॉलें फेंकने का चांस दिया जाएगा।
जी।
जी, उसमें से जो उसकी सबसे तेज़ बॉल होगी उसको हम रजिस्टर करेंगे।
तो सुमित जी, मकसद क्या है? बच्चों को मौका मिलता है, उनको लगता है कि हम आगे चलकर आईपीएल खेल सकते हैं, देश के लिए खेल सकते हैं, स्टेट के लिए खेल सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट के लिए खेल सकते हैं, लेकिन बच्चों को अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती। ज़्यादातर जो बच्चे हैं वो पॉलिटिकल लोगों का शिकार हो जाते हैं। तो यहाँ पर क्राइटेरिया क्या रहेगा, कैसे उसको आपने बताया कि गन के थ्रू देखेंगे, तो आ, किन बच्चों को मौका मिलेगा, क्योंकि बॉलर एक ही चाहिए, तो क्राइटेरिया क्या रखा है कि स्पीड जिसकी सबसे ज़्यादा फास्ट होगी उसको मौका मिलेगा आगे चलकर?
जो सबसे ज़्यादा तेज़ गेंद फेंकेगा यहाँ पे उसको विजेता Karnal का फास्टेस्ट बॉलर घोषित किया जाएगा।
जी। जी।
उसके अलावा जो सेकंड और थर्ड नंबर पे रहेंगे उनका भी हम टेक केयर करेंगे प्रॉपरली।
जी।
ऐसा नहीं है कि खाली एक जने पे ध्यान रहेगा, बट हाँ, जो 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 सबसे तेज़ बॉल बॉल फेंकेगा फोकस उस पर रहेगा, क्योंकि क्योंकि तेज़ गेंदबाजी एक ऐसी कला है जो हर किसी के बस की बात नहीं है, हर कोई तेज़ गेंदबाज नहीं हो सकता।
हम्म। मौका उसको मिलेगा। हम्म। हम्म। तो सर एक बात और बताइए कि जो बच्चे अब जुड़ना चाहते हैं आपके साथ या जो बच्चे जुड़ेंगे आगे चलकर, क्योंकि आपके खुद बहुत अच्छे टर्म्स हैं, चाहे इंडियन क्रिकेट टीम के प्लेयर्स हों या हर जगह पर हों, Karnal के ही लोगों को आप कह रहे हैं कि, तो उसके लिए क्या क्राइटेरिया रखा गया? कुछ पेपर देखेंगे, कैसे पता लगेगा कि ये बच्चा Karnal का ही है, क्या क्या वो डॉक्यूमेंट साथ लेकर आए? अगर डॉक्यूमेंट नहीं होता, बच्चा बॉलर अच्छा, उस स्थिति में क्या रहेगा?
नहीं, देखिए, इसके लिए हम लोगों ने चार डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए हम लोगों ने शॉर्ट लिस्ट किए हैं। पासपोर्ट, आधार कार्ड और डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट या फिर टेंथ की मार्कशीट।
डीएमसी जो होती है।
इन इन चारों में से कोई भी दो आपके पास अगर डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप एलिजिबल रहेंगे इस ट्रायल में पार्टिसिपेट करने के।
जी। सुमित जी, एक सबसे बड़ी दिक्कत जो आती है खिलाड़ियों को, अब कोई गरीब परिवार का खिलाड़ी है, बीपीएल परिवार से है, या परिवार को लगता है कि भाई ये तो सबसे नकारा है, जबकि नकारा बच्चे ही अच्छे क्रिकेटर बनते मैंने देखे हैं, तो वो उनको फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं देते, सामान के सपोर्ट नहीं देते। अब वो बच्चा अगर खेलना चाहता है, जुड़ना चाहता है, वो उसका चयन हो जाता है, सुमित नरवाल उसका चयन कर लेते हैं, तो उसको सपोर्ट की ज़रूरत रहेगी, अच्छे खाने पीने की ज़रूरत रहती है, अच्छे सामान की ज़रूरत रहती है, अच्छी बॉल की ज़रूरत रहती है, तो वो सब कुछ किसकी तरफ से होगा या खुद इंतज़ाम करना पड़ेगा उसको?
नहीं नहीं, देखिए, जो भी जो भी बच्चे इस इस कंपटीशन में रहेंगे, नंबर एक दो तीन पे रहेंगे, उनकी सारी क्रिकेट से रिलेटेड जो भी उनकी ज़रूरतें होंगी उसके उसका सारा इंतज़ाम हमारी तरफ से रहेगा। चाहे वो बॉलिंग के जूते हों, जो जो नंबर एक पे रहेगा हम उसके लिए बॉलिंग के जूते, कपड़े, प्रॉपर ट्रेनिंग किट्स, हर चीज़ उसके लिए अवेलेबल करेंगे। उसके अलावा भी जहाँ पे भी उसको ये लगता है, ऐसा नहीं है कि उसको सिर्फ मेरे यहीं पे आके कोचिंग लेनी है, उसको अगर जो ये लगता है कि मुझे आकर्षण जी अच्छी कोचिंग दे सकते हैं या कोई और अच्छी कोचिंग दे सकता है, तो उसकी कोचिंग की व्यवस्था वहीं पे की जाएगी, हम ही कराएंगे सब जगह।
आप ही करवा देंगे। आखिर में कुछ बच्चों से कहना चाहेंगे?
मेरा यही आप सबसे अनुरोध है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो भी फास्ट बॉलर हैं इस कंपटीशन में आके पार्टिसिपेट करें, ताकि हम लोगों को भी टैलेंट जो है Karnal का वो पता लगे और उनको हम भी, हमें हमें भी बहुत खुशी होगी उनको आगे बढ़ाने में।
हम्म। तो आगे चलकर कोई बैट्समैन को भी मौका मिलेगा, छोटी मोटी बैटिंग मैं भी कर लेता हूँ, वैसे मैं छब्बीस साल का नहीं हूँ।
<laughs> हाँ, आप लोगों के लिए भी हम बड़ी जल्दी एक बड़ा अच्छा लेवल का टूर्नामेंट लेके आ रहे हैं जिसमें सब सबको मौका मिलेगा।
जी। सबको मौका मिलेगा। तो ये सुमित नरवाल है, सबके लिए कुछ ना कुछ सोचते हैं, चाहे वो AAKARSHAN UPPAL हो या इस वीडियो को देखने वाले फॉलोअर हो, सबके लिए कुछ ना कुछ ज़रूर सोचते हैं। तो मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Karnal के युवाओं के लिए एक बड़ा मौका है, Karnal के युवाओं को आज एक बड़ा मौका मिलने जा रहा है और वो मौका खुद क्रिकेटर सुमित नरवाल दे रहे हैं। हालांकि खुद इनकी जो जॉब है वो दिल्ली के अंदर है, लेकिन Karnal से इनका लगाव है। हाल ही में जो रेसलिंग फेडरेशन है, शायद Haryana रेसलिंग फेडरेशन है, उसमें भी इनका चयन हुआ था। तो मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इस वीडियो को साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। 10 तारीख को यानी 10 सितंबर को आपको सुबह 8 बजे पहुंचना है Karnal के सेक्टर 9 के जो मेन ग्राउंड है, हुडा ग्राउंड है, वहां पर पहुंचना है। वहां पर जाकर आप अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। चार दस्तावेजों की ज़रूरत, चार दस्तावेजों में से दो दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। ओरिजिनल आपको साथ लेकर आना है, साथ में आपके पास फोटोकॉपी होनी चाहिए, क्योंकि फोटोकॉपी करने की कोई मशीन वहां पर नहीं रहने वाली। एक आपकी फोटोग्राफ होनी चाहिए, एक आपका पासपोर्ट की कॉपी, ओरिजिनल पासपोर्ट यानी जो भी आप कागज़ लाएंगे वो ओरिजिनल और फोटोकॉपी होनी चाहिए, यानी एक passport, Aadhaar card, date of birth का प्रूफ और साथ में टेंथ क्लास की जो डीएमसी है, इनमें से आप कुछ भी लेकर आ सकते हैं, ओरिजिनल और फोटोकॉपी। सर अब कोई बच्चा है, सपोज टेंथ वो नहीं है, टेंथ क्लास नहीं पढ़ा हुआ, दो कोई भी पेपर लाए तो एजुकेशन तो कोई क्राइटेरिया नहीं है?
नहीं नहीं, एजुकेशन का कोई क्राइटेरिया नहीं है।
जी।
ऐसा नहीं है कि आपको हम लोग ये डीएमसी जो है वो टेंथ की एजुकेशन के उससे मांग रहे हैं। हम लोग सिर्फ एज वेरिफिकेशन के लिए जो है दो डॉक्यूमेंट्स हैं और रेजिडेंशियल वेरिफिकेशन के लिए दो डॉक्यूमेंट्स हैं, तो इनमें से कोई भी दो आप ले आए वो वो हमारे लिए इनफ है।
तो जिसमें प्रमाणित होता हो कि आप Karnal के रहने वाले हैं, यानी ऐसा नहीं है कि आपके पास दसवीं की डीएमसी है और डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ है, डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ आपका दिल्ली का है, डीएमसी आपकी, क्योंकि उसके ऊपर कोई एड्रेस नहीं होता, तो आपको एड्रेस से रिलेटेड भी एक प्रूफ Karnal का लेकर आना है और इन चारों में से कोई भी डॉक्यूमेंट आप लेकर आ सकते हैं। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसके साथ के साथ जरूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL Karnal से, आप सभी के साथ लाइव 10 सितंबर को Karnal के सेक्टर 9 से हुडा ग्राउंड में आना ना भूलिएगा। धन्यवाद। अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।